हरियाणा विधानसभा चुनाव की तारीखों के नज़दीक आते ही हर बीतते दिन के साथ सूबे में राजनीतिक पारा और ऊपर चढ़ रहा है। इस बार के चुनाव में सीधा मुकाबला कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच बताया जा रहा है। दोनों ही पार्टियों ने इस बार कई नए उम्मीदवारों को भी मैदान में उतारा। इस लिस्ट में कई खिलाड़ी भी शामिल हैं। कांग्रेस ने जुलाना विधानसभा सीट से विनेश फोगाट को मैदान में उतारा। विनेश ने बतौर उम्मीदवार अपने नाम की घोषणा होने से पहले औपचारिक तौर पर कांग्रेस पार्टी में वो शामिल हुई थी। विनेश फोगाट का एक बयान इन दिनों खूब वायरल भी हो रहा है। अपने इस बयान में वह भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष pt उषा पर राजनीति करने का आरोप लगा रही हैं। एक निजी चैनल को दिए इंटरव्यू में विनेश फोगाट ने कहा, जब मुझे पेरिस ओलंपिक से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था तो पीटी उषा मैम अस्पताल में मुझसे मिलने आई थी, ना मुझसे बात की ना कुछ बोला। आपको तो पता ही है कि राजनीति में पर्दे के पीछे और आगे बहुत कुछ होता है, तो वहाँ पर भी राजनीति हुई, इसलिए तो मेरा दिल टूट गया। मुझे तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आप रेसलिंग मत छोड़ना, लेकिन मेरा सवाल यह है कि आखिरकार हम ये किसके लिए करें। हर जगह पर आज राजनीति हो रही है। मैं अस्पताल में थी, उस बिस्तर पर लेटी थी जहां से आगे क्या होगा मुझे नहीं पता था। वो मेरी ज़िंदगी के सबसे बुरे दिनों में से एक था। pt उषा वहां आती तो बगैर बताए मेरे साथ फ़ोटो क्लिक करवाती, फिर उसे सोशल मीडिया पर डालकर लिख रहे हैं कि हम आपके साथ खड़े हैं। ऐसे थोड़ी ना कोई साथ होता है, ये सिर्फ राजनीति है और कुछ नहीं। हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर चल रही राजनीतिक गहमा-गहमी के बीच 6 सितंबर को पहलवान बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट कांग्रेस में शामिल हो गए थे। और ऐसे में अपने दर्शकों को बता दें कि कांग्रेस ने दोनों पर बड़ा दांव खेला है, लेकिन सीधे तौर पर विनेश फोगाट ने कहा कि बीजेपी ने pt उषा को हमारे पास भेजकर ये बताने की कोशिश की हम साथ हैं, लेकिन मैं बताना चाहूँगी pt उषा मैम ने हमारे साथ ठीक नहीं किया, वो भी एक राजनीतिकरण का हिस्सा बन गई हैं और उन्हें तो हमारे साथ खड़े होने चाहिए क्योंकि वो भी खेलों से जुड़ी हुई हैं। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि सब अपनी अपनी राजनीति में लगे हैं।